भयंकर से भयंकर नसों के रोग, नसों की कमजोरी, दबी हुई नस की समस्या, दोस्तों ये बहुत भयंकर और आजकल बहुत सारे नौजवान युवकों में, बड़े बुजुर्गों में नसों की कमजोरी, नसों की ब्लॉकेज देखी जा रही है। इसको दोस्तों ठीक करना इतना आसान होता है। हमारी आयुर्वेद की ग्रंथ अष्टांग हृदय में और चरक संहिता में जो प्रयोग बताया गया है वो मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को ध्यान से अंत तक अवश्य देखें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके एक लाइक से हमारा मोटिवेशन अप होता है, हमारा इंस्पिरेशन बढ़ता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। दोस्तों, नसों की ब्लॉकेज को, नसों की कमजोरी को, दबी हुई नस की समस्या को दूर करने के लिए सबसे पहली औषधि जो आपको लेनी है, जो कि आपके वात, पित्त और कफ को बैलेंस करती है, वो है दोस्तों फेनेग्रिक सीड यानी कि मेथी दाना। दोस्तों लगभग लगभग मान के चलिए एक बड़ा चम्मच या फिर डेढ़ बड़ा चम्मच आपको क्या करना है, किसी कटोरी में डाल करके उसमें पानी डाल करके दोस्तों आपको रात को सोते समय इसको भिगो करके रख देना है पानी के बीच में। सुबह उठ करके दोस्तों आपको मेथी दाने का मेरे बताए अनुसार, वाग्भट ऋषि जी के द्वारा बताए अनुसार, इवन अगर आपने श्री राजीव दीक्षित जी की भी वीडियोस देखी होंगी तो उन्होंने भी काफी सारे अपने व्याख्यानों में बताया है कि मेथी दाना वात, पित्त और कफ को बैलेंस करने के लिए अति उत्तम औषधि होती है नसों के रोग के लिए। तो आपको रात को सोते समय पानी के बीच में इस तरह से आपको भिगो करके मेथी दाने को, फेनेग्रिक सीड को रख देना है। मेथी दाने के बीच में ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि किसी भी शरीर के हिस्से में आपको नसों की ब्लॉकेज की, नसों में दर्द की समस्या है या फिर नसों में ऐंठन में ब्लॉकेज की समस्या है, किसी भी तरह की प्रॉब्लम को यह सही करने में जो मेथी दाना होता है वो आपकी सहायता करता है। दोस्तों दूसरे नंबर पे इस औषधि को तैयार करने के लिए जो जड़ी बूटी का हमें आ, सेवन करना है वो है दोस्तों सूखी हुई अदरक। यहाँ पे आप राइट साइड में देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने गीली अदरक ली है और लेफ्ट साइड में कटोरी में आप ये देख सकते हैं ड्राई जिंजर पाउडर, जिसको हम हिंदी में सौंठ कहते हैं। दोस्तों पुराने ज़माने में हमारी दादी नानी भयंकर से भयंकर जोड़ों के दर्द को, घुटने के दर्द को ठीक करने के लिए, नसों की ब्लॉकेज को खोलने के लिए सौंठ का इस्तेमाल किया करते थे। दोस्तों सौंठ के बीच में ऐसी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं जो कि नसों के बीच में ब्लड सर्कुलेशन को अच्छे से करने में और साथ में भयंकर से भयंकर जो नसों के बीच में ब्लड सर्कुलेशन का फ्लो रुक जाता है उसकी ब्लॉकेज को खोलने के लिए आपकी अदरक बहुत ज़्यादा सहायता करती है। अदरक के बीच में दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व पाए जाते हैं जो कि भयंकर से भयंकर नसों के रोग के लिए तो अच्छे होते हैं, लेकिन दोस्तों ये हार्ट की ब्लॉकेज भी आपको होने से बचाते हैं। तीसरे नंबर पे यहाँ पे मैंने जो चीज़ ली है, जड़ी बूटी ली है, वो है सिनेमन, यानी कि दालचीनी। लेकिन कौन सी वाली दालचीनी? ये जो दोस्तों आप स्क्रीन में दालचीनी देख रहे हैं ना, एक तो ये दालचीनी होती है मार्केट में, दूसरी भी एक दालचीनी मिलती है जो कि पाइप की तरह होती है गोल गोल, वो आपको नहीं लेकर के आनी है। आपको ये देसी वाली दालचीनी, पहाड़ी दालचीनी जो होती है, मिल जाती है आपको किराने के स्टोर पे, ये आपको लेकर के आनी है। दालचीनी दोस्तों आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में, वात पित्त और कफ को बैलेंस करने में, नसों को खोलने में और दोस्तों नसों को थोड़ा सा वाइड करने में, यानी कि थोड़ा सा चौड़ा करने में आपकी सहायता करता है। जैसे कई लोगों को क्या होता है कि टांगों में नसों के दर्द होते हैं, नसों में ब्लॉकेज हो जाते हैं। कई लोगों को हार्ट में यानी कि दिल वाली जगह पे दर्द होता है, नसों की ब्लॉकेज, नसों की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये सिनेमन यानी कि दालचीनी का पाउडर बहुत बेहतरीन होता है किसी भी शरीर के हिस्से में अगर आपको नसों की ब्लॉकेज है उसको दोस्तों खोलने के लिए। बस सेवन करने का सही तरीका सभी औषधियों का आपको पता होना चाहिए। दोस्तों मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि लाइक करना वीडियो को बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत मेहनत से मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूं। दालचीनी का आपको कूट करके पत्थर के खरड़ में, पत्थर की जो लंगरी होती है जिसमें माताएं बहनें चटनी बनाती हैं, उसमें आपको कूट करके इसका पाँच से दस ग्राम की मात्रा में पाउडर बना लेना है। और यहीं पे हमने पाँच से दस ग्राम की मात्रा में सौंठ का भी पाउडर लिया था और लगभग पचास, बीस से लेके पचास ग्राम की मात्रा में, वो डिपेंड करता है कि आप कितने दिन के लिए औषधि बना करके तैयार करेंगे, उसके हिसाब से दोस्तों आपको मेथी दाना ले लेना है। कटोरी के हिसाब से आप वीडियो में देख करके हिसाब लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों नसों की ब्लॉकेज जिनको होती है उसका कारण आप सबसे पहले जान लीजिए। जो व्यक्ति डेली बेसिस पे अपनी बॉडी का इस्तेमाल नहीं करता है, चलता नहीं है, इसके अलावा खाने पीने में बहुत ज़्यादा तली मली चीज़ें खाता है और व्यायाम बिल्कुल भी नहीं करता है और अच्छे से नींद नहीं लेता है, उसी को नसों की ब्लॉकेज होती है। और जो स्ट्रेस और टेंशन बहुत ज़्यादा घर में लेता है उसी को नसों की ब्लॉकेज होती है। इसको ठीक करने के लिए दोस्तों आपको ये सब चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। मैंने एक यहाँ पे कंटेनर लिया है, उसमें मैंने पूरा पानी जो मेथी दाने का था वो डाल दिया और मेथी दाने के साथ में यहाँ पे मैंने सिनेमन का पाउडर डाला है। उसके बाद में यहाँ पे मैंने सौंठ का पाउडर भी इसके बीच में मिलाया और थोड़ा सा और पानी में इसके बीच में मिला रहा हूँ। और सभी चीज़ों को मिक्स करके दोस्तों आपको जो अपना इंडक्शन है वो धीमी आंच पे ऑन करके इसको पकाना है। याद रखिए जो मैंने यहाँ पे मेथी दाने का पानी लिया था वो मैंने दोस्तों पानी के समेत में जो मेथी यानी कि साथ में जो मेथी दाना था वो मैंने लिया है इसके उबालने के लिए। तो आपको ऐसे ही करके धीमी धीमी आंच पे सौंठ पाउडर आधा छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच दोस्तों दालचीनी का पाउडर मिला करके इंडक्शन ऑन करके धीमी आंच पे इसको उबालना है। दोस्तों उबालने से क्या होगा, सारे के सारे पोषक तत्व पानी के बीच में आ जाएंगे। उसके बाद में मैं आपको सेवन करने का तरीका बताऊंगा इस वीडियो में कि हफ्ते में, महीने में कितनी बार प्रयोग करना और कब बंद कर देना। दोस्तों ये बहुत ज़रूरी है। दोस्तों हमारी बॉडी की प्रकृति तीन टाइप की होती है, वात, पित्त और कफ। उसके अनुसार दोस्तों आपको सेवन करना, जो मैं आगे आपको वाग्भट ऋषि अष्टांग हृदयम के अनुसार बताने वाला हूँ। आधी चुटकी या एक चुटकी हल्दी भी इसके बीच में अवश्य मिलाएँ, बहुत अच्छी होती है। एंटी इन्फ्लामेटरी तत्व पाए जाते हैं, ऐसी औषधि होती है हल्दी जो कि नसों की ब्लॉकेज को खोलने के लिए, इन्फ्लामेशन को ठीक करने के लिए आपकी बहुत ज़बरदस्त बेहतरीन तरीके से सहायता करेगी। दोस्तों, इस तरह से मिक्स करके सभी चीज़ों को आपको पानी के बीच में मिला करके उसको धीमी आंच पे उबालते रहना है। जिनको भी नसों की ब्लॉकेज है दोस्तों, वो एक चीज़ का ध्यान रखें कि नंगे पैर ज़मीन पे, मिट्टी पे ज़रूर संपर्क करें, अपने हाथों का, तलवों का और पैरों का। हाथ का नहीं हो सकता अगर आप खेती बाड़ी नहीं करते तो कम से कम गार्डन में, आपके घर के आसपास कहीं गार्डन हो जहाँ पे मिट्टी के संपर्क में आप आ सके, वहाँ पे जाकर के बैठें, थोड़ी देर ज़मीन पे लेट जाएं या नंगे पैर चलें। सुबह 15 से 20 मिनट या फिर शाम को 15 से 20 मिनट, आपकी मर्जी है, लेकिन ज़मीन से कांटेक्ट रहने में संपर्क रहना बहुत ज़रूरी है अगर आप अपने शरीर को स्वस्थ रखना चाहते हैं। इसके अलावा मड बाथ भी आप ले सकते हैं। मिट्टी को सुखा करके जैसे आप नहाते हैं अपने शरीर में मिट्टी लगाएं, बीच में नीम और हल्दी मिला करके थोड़ी सी, ये भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है नसों की ब्लॉकेज को अंदर से खोलने के लिए। आपके शरीर को बाहर से ठंडा कर देगी और अंदर से नसें आपकी खुल जाएंगी अपने आप ऑटोमेटिकली। पानी यहाँ पे उबल चुका है और ठंडा कर लिया मैंने। उसके बाद में दो तरीके से, चाहें तो आप छान करके भी ले सकते हैं पानी, या बिना छाने भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, आपकी मर्जी। बिना छाने ज़्यादा अच्छा होता है, छान करके भी उतना ही फ़ायदा देता है लगभग। दोस्तों, हफ्ते में सुबह उठ करके खाली पेट दो बार सिर्फ, जो व्यक्ति से अधिक प्रयोग करेगा उसको नुकसान करेगा ये पानी, तो दो बार सिर्फ ये पानी का 100 मिलीलीटर छोटे वाले एक गिलास की मात्रा में हफ्ते में दो बार और एक महीने तक सिर्फ इसका प्रयोग करके छोड़ देना है, आपको बंद कर देना है। भयंकर से भयंकर नसों की ब्लॉकेज आपकी ठीक हो जाएगी। अगर आप साथ में कुछ और चीज़ें करते हैं, जैसे कि ईशा फाउंडेशन सदगुरु यूट्यूब पे सर्च करें, उनके टीचर्स दोस्तों पूरे भारत में होते हैं, उनको अपने घर में बुला करके सूर्य शक्ति या सूर्य क्रिया या भूत शुद्धि सीखें। वो सीखने से आपकी नसों की ब्लॉकेज और भी जल्दी खुलेगी, क्योंकि ऑक्सीजन की क्वांटिटी आपके शरीर में ज़्यादा जाएगी तो उससे नसों की ब्लॉकेज खुलती है।